हैं कि एसी सर्किट के अंदर में जब सिर्फ कैपेसिटर या इंडक्टर हो तो इनके अंदर से फ्लो करने वाला जो करंट होता है ये एनर्जी कंजम्पशन नहीं करता, मतलब ये पावर नहीं कंज्यूम करता है, इसका पावर कंजम्पशन जीरो होता है। उसका रीजन क्या है, तो एसी सर्किट के अंदर में जो एवरेज पावर कंज्यूम्ड होता है उस एवरेज पावर का फॉर्मूला आप जानते होंगे, ये होता है V naught I naught by two into cos phi. यहाँ पर कॉस फाई पावर फैक्टर होता है और फाई वोल्टेज और करंट के बीच का फेज डिफरेंस होता है। अगर हमारे सर्किट में सिर्फ कैपेसिटर है या सिर्फ इंडक्टर है तो उस केस में जो फेज डिफरेंस आता है वोल्टेज और करंट के बीच का वो आता है 90 डिग्री का, पाई बाई टू का। और यहाँ पे जब आप कॉस 90 रखेंगे तो ये पूरी वैल्यू जीरो आ जाएगी। मतलब अगर आपके पास अगर आपके पास फाई की वैल्यू पाई बाई टू आ जाए तो उस केस में आप देख रहे हैं कि एवरेज पावर आपका जीरो आ रहा है। मतलब सिर्फ कैपेसिटर और इंडक्टर वाला एसी सर्किट करंट को फ्लो करवाने के लिए पावर कंज्यूम नहीं करता, इसलिए इसके करंट को हम लोग कह देते हैं Wattless Current.